Hello, welcome back to my channel Preeti diaries में मैं प्रीति झा आप लोग का बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। कैसे हैं आप लोग? I hope आप लोग बहुत ही अच्छे होंगे।
सुबह के सात बज रहे हैं, मैंने नहा लिया है। अब अब हम जाएंगे किचन में खाना बनाने के लिए। तो चलिए आप लोग भी, आज मैं बनाऊंगी वेज थाली।
इतना जल्दी।
यहाँ मैं सबसे पहले टप्पू के लिए एक ड्रिंक बना रही हूँ उसको पीने के लिए, तो ओरियो बिस्किट से, जो कि बच्चों को बहुत ही ज़्यादा पसंद आते हैं। तो इसके लिए मैंने लिया है एक पैकेट ओरियो बिस्किट, एक ग्लास दूध, एक चॉकलेट और एक आइसक्रीम। बस ये ड्रिंक फटाफट बन जाता है और बच्चों को भी बहुत पसंद आता है। तो इसके लिए मैंने ओरियो बिस्किट को तोड़कर मिक्सी में डाल लिया है। अब इसमें थोड़ा सा दूध डालकर मिक्सी को अच्छे से चलाकर इसका एक घोल बना लेंगे। ये बहुत जल्दी ही इजी बन जाता है। देखिए तो यहाँ मैंने तैयार कर लिया है। इसके बाद हम इसमें थोड़ा और दूध मिला देंगे। उसके ऊपर आइसक्रीम डालकर उसे चॉकलेट से अच्छे से सजाकर, बच्चे को बहुत ही ज़्यादा पसंद आता है ऐसा कुछ उसे नया दीजिए तो बहुत ही, क्योंकि लॉकडाउन के कारण बच्चे सब अभी घर पे रही रहते हैं तो उन्हें अलग-अलग दिन अलग-अलग चीज़ें चाहिए। तो यहाँ देखिए चॉकलेट मैंने पहले ही फ्रिज से निकाल दिया था, तो इसीलिए वो मैं घिस नहीं पाई, तो मैंने ऐसे ही तोड़ कर डाल दिया है। देखिए कितना अच्छा ड्रिंक बनकर बच्चों के लिए रेडी है। अब मैं वेज थाली तैयार करने के लिए सबसे पहले यहाँ परवल काट रही हूँ। दाल, अरहर के दाल को मैंने धोकर कुकर में चढ़ा दिया है, नमक हल्दी डालकर। यहाँ अब मैं परवल को फ्राई करूँगी, तो इसके लिए तेल डालकर परवल को मैंने डाल दिया है। इसे अच्छे हल्का हल्का ब्राउन होने तक इसे चलाकर भूनेंगे। यहाँ ये हो चुका है परवल, तो मैं इसे निकाल लूँगी। अब हम चलेंगे भिंडी काटने के लिए, क्योंकि आज मैं भिंडी का भुजिया भी बनाऊंगी, तो इसके लिए मैं भिंडी काट रही हूँ। साथ में आलू परवल की सब्जी भी बनानी है। तो यहाँ मेरे आलू उबल गए हैं। अब आलू को भी मैं चाकू से काट लूँगी, क्योंकि जब इसे मैश करके डालते हैं तो ये पूरे रस में आलू नहीं दिखता है, सिर्फ वो पूरा मिल जाता है। तो इसीलिए इसे तो ऐसे चाकू से काट लेने पर आलू दिखते हैं सब्जी में, इसीलिए मैं इस तरीके से इसे काट रही हूँ ताकि ये सब्जी में दिखे।
तो मैंने ये काट लिया है। अब भिंडी का भुजिया मेरे कुकर में सीटी भी आ रही है। यहाँ टप्पू नहाकर आ गया है, उसे मैं कपड़ा पहना रही हूँ। उसके बाद वो वो ड्रिंक पिया तो उसे बहुत ही ज़्यादा पसंद आया। वो यहाँ वही कह रहा है कि मम्मा मुझे कल भी बना दीजिएगा, मुझे बहुत ज़्यादा पसंद आया है और उसमें और आइसक्रीम डालिएगा। उस उ, उसे ज़्यादा आइसक्रीम वाला पसंद है। वो वही बोल रहा है कि मुझे कल दो दो आइसक्रीम उस, उसमें डाल कर दीजिएगा। तो बच्चे को ज़्यादा इस तरह का ही चीज़ें पसंद आती हैं। उन्हें कोई हेल्दी चीज़ बना कर दीजिए तो पसंद नहीं आती हैं, लेकिन कोल्ड ड्रिंक्स और ये आइसक्रीम इस तरह की चीज़ें उन्हें बहुत पसंद आती है। तो यही वो मुझे कह रहा है कि आप मेरे लिए फिर से बना दीजिएगा, लेकिन ज़्यादा आइसक्रीम डाल दीजिएगा, मुझे बहुत ज़्यादा पसंद आया है। वो कपड़ा पहन लिया है, अब वो अपने पापा के साथ जाएगा मंदिर। अभी सावन चल रहा है तो वो हर दिन मंदिर जाते हैं तो इसको भी लेकर चल जाते हैं। यहाँ मैंने भिंडी के भुजिया के लिए तेल डाल दिया है, थोड़ा सा जीरा डालकर भिंडी जो मैंने काटा था वो डाल दिया है। भिंडी की सब्ज़ी को तो ढका नहीं जाता है, नहीं ही तो उसमें वो अच्छा नहीं बनता, उसमें पानी छोड़ देता है। तो अब मैं डालूँगी नमक, क्योंकि इसे अब मैं उतारने वाली हूँ। हो चुका है भिंडी का भुजिया, तो मैंने उतार लिया है। अब मैं उसी पैन में थोड़ा सा तेल जीरा डालकर, जीरा जब चटकने लगी तो मैंने प्याज डाल दिया है। प्याज को हल्का ब्राउन होने तक भूनेंगे। इसके बाद इसमें मैं कटा हुआ उबला हुआ आलू जो था मैं वो डालकर दो से चार मिनट फ्राई कर लूँगी। तो जब मैं इसे फ्राई कर रही हूँ यहाँ मैं, अब अब हम इसमें डालेंगे परवल जो भून कर रखा हुआ था। तो मैंने परवल भी डाल दिया। एक दो मिनट चला लेंगे। चलाने के बाद इसमें हल्दी पाउडर, मिर्च पाउडर, जीरा पाउडर, ये सारे मसाले जो हैं, धनिया पाउडर डालकर इसे अच्छे से चलाएंगे। अब इसे अच्छे से गैस को धीमी करके दो चार मिनट तक भूनना है। तब तक मैं यहाँ रोटी बना लूँगी, क्योंकि टप्पू और जीत मंदिर से आ गए हैं तो उन्हें मैं नाश्ता में दे दूँगी नाश्ते के लिए रोटी, इसीलिए जल्दी जल्दी रोटी बना रही हूँ मैं जब तक सब्जी फ्राई हो रही है। दाल बन चुकी है, भिंडी का भुजिया बन चुका है, सब्जी भी थोड़ी देर के बाद बन ही जाएगी। इसके बाद चावल बनाएंगे। आज मैं आपको पूरा वेज थाली अपना दिखाऊंगी जो मैं आज बना रही हूँ। मॉर्निंग टाइम में तो हम लेडीज़ बहुत ही बिजी हो जाते हैं। तो यहाँ मैंने पानी डाल दिया है। अब जीत को ऑफिस जाना है तो इसीलिए मैंने इसमें जल्दी से पानी डाल दिया है। अब गैस को गैस को तेज करके इसे बना लिया है। अब ये बन चुकी है। तो यहाँ मेरी सब्जी भी रेडी हो चुकी है।
अभी जीत चले गए हैं ऑफिस और टप्पू ने भी खाना खा लिया है। अब मैं अपने लिए कुछ देर टाइम निकालूंगी, अपने पर ध्यान दूंगी। आज मैंने बाल धोया था, मेरे बाल सूख गए हैं तो मैं इसमें ऑयल लगा लूँगी, क्योंकि बाद में ये बहुत रूखे रूखे जैसे हो जाते हैं, उलझ जाते हैं। तो इसीलिए मैं जिस दिन बाल धोती हूँ, सूख जाने के बाद हल्का हल्का इसमें ऑयलिंग कर लेती हूँ, ताकि ये सुलझे हुए रहे, एक दूसरे से चिपके हुए नहीं रहे। तो यहाँ मैं वही कर रही हूँ। बाल में मैं नारियल तेल ही लगाती हूँ, दूसरा कोई भी तेल मैं यूज नहीं करती हूँ। इसे हल्का हल्का लेकर हल्के हाथों से हल्का मसाज करके इसे अच्छे से कंघी से सुलझा लेंगे, ताकि ये एक दूसरे में उलझे नहीं। हम लेडीज को अपने ऊपर दिन के 24 घंटे में कम से कम 10 मिनट भी अपने ऊपर ध्यान देना चाहिए। 5 मिनट भी स्किन केयर के लिए और 5 मिनट ज़रूर से ज़रूर हेयर केयर के लिए। अब मैं चावल बनाऊंगी तो चावल को धो लिया है और इसे कुकर में डाल देंगे। चावल बन चुका है। यहाँ मैं किचन को साफ़ कर रही हूँ। खाने से पहले है मैं किचन को अच्छे से साफ़ कर लेती हूँ, जो कि आप लोग सब करते होंगे, क्योंकि जब किचन साफ़ रहता है तो मन में अच्छा लगता है, काम का कोई बोझ नहीं लगता है कि हाँ ये भी करना है। जिससे मैं बर्तन साफ़ करती हूँ उसी से मैं पूरा गैस और ये किचन को साफ़ कर लेती हूँ। ये बहुत इजी रहता है, दिन के दो टाइम तो किचन साफ़ करने ही चाहिए। मेरा वेज थाली बनकर बिल्कुल तैयार है। आइए आप लोग जो मेरे सब्सक्राइबर हैं, जो भी अभी देख रहे हैं, तो प्लीज़ इसे आकर खाइए और साथ में सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। तो आप लोग को मेरा खाना वेज थाली कैसा लगा तो ये ज़रूर बताइएगा। आगे मैं आप लोग के लिए और भी वेज थाली लाऊंगी।
लोगों ने खाना खा लिया है, बहुत ही टेस्टी बनना था, तो एक बार आप लोग भी प्लीज़ इसे ज़रूर ट्राई कीजिए।